हलो गाइस तो काल का मैच था जो वाल काप का एक ग्रूप क्वालिफार मैच हो रहा है वहाँ पर वेस्ट इंडी वर्सेस नेधर लेंज का मैच चाल रहा था सच में यह मैच देखने के बाद ना मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा कि एचले मैच भी देखा भी नहीं हूँ यह इस तरीके से मैच आए समझ में नहीं आ रहे है किस तरीके से इन लोग खेला है विश्टी इसका खराब है मतलब नहीं बोलूंगा एक तरीके से जो है नेधरलेंज बहुत आच्य खेला है बट इस तरीके से पहले मेरा बश्पन से अभी तक सायद मैंने चार वाल कब द मारा देती है यह की मतलब बहुत अच्छे बात है पाड काल के दिन में जो है नेधर लेंस टॉस फिर ता और जितने के बाद नेधरलेंस जिदा आघ। बॉलिंग करने का डिसीशन लिया और उसके बाद जो है वेस्ट इनिज ने बहुत ही अच्छा मरा 374 रांस किया बहुत ही बाच्छी बात है 374 रांस मतलब साइटीन से को ऊपर रां करना वाल कप का क्वालिफायर में बहुत ही अच्छी बात है बेंडर्ण किंग ने 76 मरा निकोलास पुराण ने 104 मरा 104 रांस का एक पारी था 65 बाल में 104 रांस माना 9 चोका और 6 चक्के के मदद से और वहां पे ब्रेंडर्ण किंग ने 13 फोर्स माना मतलब 52 रांस तो आ गया है 76 का जो पारी है उनका कीमपॉल में बहुत चा क्यामिव लागाया 25 बाल में 46 रांस बना का एक बॉलर है मतलब क्या बॉलिंग है क्या बैटिंग है सच में देखने वाला चीज है उसके बाद नेदालेंस का बैटिंग शुरू होता है यहां पे बिक्रम जी सिंग ने 37 रां किया मैक्स ओडाउड ने 36 रांस उसके बाद तेजा निदा मानूरू ऐसा कुछ नाम है जो की 76 बॉल में 111 रां माला बहुत ही आच्छा बात है इसमें से ग्यारा चोके अन्ती त्री चपके थे त्री चक्के थे त्री सिक्से स्कॉड एडवार्स जो की कैप्टेन है विकेट की बाद भी है उन्होंने 47 बॉल में 67 रां इसमें से 6 चोके और एक चक्का भी समिलता आखाल अगर आपने और झात नेधर लेंड का और वेस्ट इनल्स का मैंश कभी सोचाह भी नहीं हो के नेधर लेंड्स जीच जीच सकते था आगर अगर आपको मलूम चाल देता है कि नेधरलेंड जीच जाए अगर करके तो सायद आप लोटेरी का टिकेट खरीज लेते थे तो यह था ICC Cricket World Cup का क्वालिफायर मैच 2023 का सीजन है और प्लेयर अफ दा मैच बन गया है लोगान भैन भीक ने सच में कामाल का कामाल का प्लेयर है तो ओएस्ट इनिस का इस तरी का सा हलाद इतना खराब है अभी सायद इस वर्ल्ड कम में हम ओएस्ट इनिस को देखने बाला नहीं है क्योंकि ग्रूप ए और ग्रूप बी दोनों क्वायलिफायर राउन चल रहा है और उसमें से जो टॉप अभर्र फ़वर्एल रठी इंडिजन जो है चार मैस में काली दो मैज जीता है दो मैच अगर रूप बात करें तो यहां पर सिलोंका ने तीन मैच में तीन मैच जीता है copying हैं तीन मैच बट कौन ऐसा समझ था कि इतने जे ज़ाये मैच आ जाएगा ओबर तुबबर अगर वेस्ट इंडिस भार्स निधरल्ण का बात करें तो कही ना कहीं 6 ओवर्स के बाद 32 फोर 0 था वेस्ट इंडिस और निधरलेंज था 42 फोर 0 15 ओवर्स के बाद वेस्ट इंडिस था 89 फोर 0 यहां पर नेधरलेंज बने गया था 99 फोर 2 25 ओवर्स मिए 146 फोर वेस्ट इंडिस का स्कूर और वहां पे 141 फर 3 विके लौज था नेधरलेंज का स्कूर जाके बराबरी में से इंडिया श्रिलोंका इंग्लेंड और इस तरीका से मैच चल दाए मतलब रोमान्चक में जार थाइवाबर में वेस्ट इंडिज था उसके बाद फिप्टी ओवर्स के बाद यहां पे मैच का सुथ मतलब जो स्टैडिस्टिक है ना सब कुछ खदम हो जाता है जो क्रिकेर बोला जाता है कि आंसार्टिंटा के गेम है तो वही प्रूब हो जाता है फिप्टी ओवर्स के बाद वेस्ट इनिस का स्पोर हो गया था 374 बार 6 मेधरलेंज ने विकेर तो ज्यादा गमा दिया 374 बाई 9 कर दिया तो मैच चले आता टाइम में और टाइम में मैच जाने के बाद जो सुपर ओवर होता है जो कि बहुत दिन से हम इंतेशार कर रहे थ मगर सुपर ओवर हमें मिला नहीं है बड़ यहां पे वाल्लकप क्वालिफायर में 2023 का मैच चल रहा है वेस्ट इनिस और नेदरलांड के बीच और इहीं पे हमें मिल जाता है सुपर ओवर स्कॉट अडवर्स और 80 निदा मानरू इनका जो पार्टनर्सिप था 90 बाल में 143 यही पार्टनर्सिप जिता दिया ब्लास्ट में जो लेल भी रैंडविक इनके जो स्कोर था बारा बल में 26 का जो था मस्ट था ओबर तो खतम हो गया अभी आगया सुपर ओवर सुपर ओवर में फीट से जो है वैंडविक आ गया बैटिंग करने में और उधर अपोसित में विगे हैं और जैसेंग वोड़र वह इश्टीए इसका बहुत ही अच्छा बैस बट बोल रहे पहली ब्ल में चोका लगा दिया सेकनड बॉल में उबर का थार्ड बॉल में चोका लगा दिया वैंडविक ने फिर सीक्स फिर नेक्स्ट बॉल में जिट लगा फिर लास्ट बाल में फोर मर दिया तो टोटल थर्टी रांस आया तीस रान आया एक ही ओवर में सुपर ओवर में कौन बनाया एक बॉलर इसका नाम है वैंड बीक यह बंदा बैटिंग कर रहा था मतलब जब निदरलेंड का मैच चाल रहा था लास्ट में बैटिंग कर रहा 20 तो ठीक है यार आई पील का मैच में लास्ट वर में 20 रांस करना भी बुड़ी बाला हो जाता है बट फिर भी यहां पर सुपर ओवर में फास्ट बैटिंग करते हुए 30 रांस मारना और वह भी तीन चौका तीन छटके के मदद से जो की कावीले तरीफ है एक बॉलर के तर जिढ़ेंगे बट नहींगे नेक्ट बाल में एक रांमारा फिर नेक्ट बाल वह जो फॉर्थ वाल था वहां पर बंदा आउट रहा जांस चाल्स ने और यहांस पर साकीब जूर्फिकर बोल्द वैंड वीक और फिर जु आख फित बाल में रोमारियों सेफ़र आता है बै तो दूसरा जो टीम है वो जीत जाता है ऐसे में जो है नेधरलेंड जीत गया तो नेधरलेंड जीता है इस बात का कुछ प्रॉब्लेम नहीं है बट 375 रान करके है और लूजिंग करना गेम हारना और वो भी नेधरलेंड के जैसा चोटा एक टीम मतलब चेस करते हुए बहु बहुत ही खाराब एक टाइम पर वेस्ट इंजी एक टीम था जिसको देखके ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड इंडिया स्रिलोंका कांपते थे उनको बैटिंग और बोलिंग देखके अज क्या हो गया वेस्ट इंज को बट फिर भी हैट्स अप टू नेधरलेंड क्रिकटर बहुत है में बॉलिंग करती है दस अबर में उन्हें 77 रां दिया था एक विकेर भी लिया था उसके बाद बैटिंग करते हुए कलाम मता दिया क्या वही बहुत ही अच्छा बात है बहुत ही खुशी लागा बचपन से मैं इससे लिगा सा मैल्स देखता हूं बट इस तरी क कमेंट करो अगर फेश्बूक पेज से देख रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करो और हमाडा पेज में बने रहा हूं थैंक्यू वाइस फॉर वाचिंग इस वीडियो बाबाई